फ्रेंड्स, मार्केट वोलेटिलिटी के बारे में आपने जैसा कि देख ही रहे हैं कितना ज़्यादा मार्केट गिरा हुआ है पिछले कुछ दिनों में, बहुत ज़्यादा, not only in India but across the globe, across the world, सारे इंडेक्सेस डाउन हैं अक्रॉस द सेक्टर्स। तो ये मार्केट वोलेटिलिटी है क्या, क्यों आती है ये और किस तरीके से लोग इन्वेस्टर्स के पोर्टफोलियोज सफ़र करते हैं। तो आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे, मार्केट वोलेटिलिटी के बारे में, और आप किस तरीके से एक ऐसा पोर्टफोलियो, ऐसा स्मॉलकेस बना सकते हैं जो आपको इन मार्केट वोलेटिलिटी के टाइम में आपका जो पोर्टफोलियो है, आपका जो वेल्थ है, वो ज़्यादा इरोड ना हो और इंटैक्ट रहे। मार्केट वोलेटिलिटी इनएविटेबल है, उसको आप अवॉइड नहीं कर सकते हैं, वो टाइम टू टाइम आती रहती है, चाहे 2008 का हाउसिंग बबल हो या 2000 का डॉट कॉम बबल या इंडिया पाकिस्तान की वार हो गई हो या ग्रीक का डेट क्राइसिस हो गया हो या रिसेंट अभी कोरोना वायरस क्राइसिस जो अभी बिल्कुल चल रहा है। ये सारे events across the world global markets में वोलेटिलिटी लेके आते हैं, ठीक है। तो volatility is inevitable, it is unpredictable. Unpredictable होता है क्योंकि किसी को पता नहीं था कि कोरोना वायरस क्राइसिस या एपिडेमिक हो जाएगा और इसलिए मैं अपना पैसा पहले निकाल लूँ, ऐसा तो किसी को पता नहीं होता, तो अनप्रेडिक्टेबल इवेंट है। बहुत रेयर इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये ब्लैक स्वान इवेंट्स हैं जो कि बहुत रेयर हैं, कभी-कभी आते हैं, पाँच साल में या दस साल में एक बार, इनके बारे में किसी को पता नहीं होता, किसी मार्केट पार्टिसिपेंट्स को, किसी इन्वेस्टर को, किसी को नहीं पता होता इसके बारे में, और इसलिए इनसे बचना तकरीबन नामुमकिन सा हो जाता है, बिकॉज किसी को जब पता ही नहीं है तो वो किस तरीके से अपने पोर्टफोलियो अलाइन कर सकता है, ठीक है। तो वोलेटिलिटी तो मार्केट में आती है, ये तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स के थ्रू प्रूव हो ही चुका है। तो इससे आप, आप बचे कैसे, एज ए इन्वेस्टर आप कैसे बच सकते हैं इनसे? और जब भी सिंस ये आती है, आप, आपने देखा ही होगा आपका खुद का पोर्टफोलियो या फिर अभी करंटली जो चल रहा है या फिर आपके आसपास जितने भी लोग हैं उन सबके पोर्टफोलियो सबके मोस्टली रेड में हैं। तो एज ए इन्वेस्टर डिस्ट्रक्शन तो वेल्थ का होता है, ये तो पक्का है, whenever these kind of market events come, market crashes come through volatility, तो आप कैसे इनसे बच सकते हैं? सो, हमें uh, यहाँ पे एक बात बहुत जानने की ज़रूरी है कि हम ऐसा पोर्टफोलियो या ऐसा पोर्टफोलियो बनाएं, ऐसे इन्वेस्ट करें, किसी हद तक हम ऐसे मार्केट क्रैशेस से बच पाएँ। तो आज हम इस वीडियो में आपको ऐसा all weather investing small case के बारे में बताने वाले हैं जो हमने स्मॉलकेस में बनाया है, जो कि काफ़ी हद तक uh, आपको बचा सकता है ऐसे मार्केट क्रैशेस से। तो फ्रेंड्स, एक बात यहाँ पे और जाननी ज़रूरी है कि uh, क्यों आप ऐसे मार्केट क्रैशेस से इस तरीके के पोर्टफोलियो में एक्सपोजर रखना चाहिए आप लोगों को, जो आपको ऐसे मार्केट क्रैशेस बचा पाएँ। बिकॉज कई बार क्या होता है कि एज एन इन्वेस्टर आपने इन्वेस्ट करना स्टार्ट किया लेट्स से तीन चार पाँच साल पहले, और आप लमसम ऐसे अभी करते आ रहे हैं, अच्छा खासा आपने केगर या क्यूमुलेटिव रिटर्न बना लिया है हर, जैसे लेट्स से कि आपका पोर्टफोलियो कुछ तीस चालीस परसेंट अप है पिछले पाँच चार पाँच सालों में, बट ऐसा एक भी क्रैश आपने विटनेस नहीं किया है, और लेट्स से आपने एक क्रैश आया ऐसा, तो हो सकता है कि आपका fifty percent, thirty forty percent portfolio आपका डाउन चला जाए। तो क्या है कि इन्वेस्टर्स ना पैनिक मोड में आ जाते हैं, ऐसे क्रैशेस पैनिक मोड इरप्ट करते हैं मार्केट में। तो आप जल्दीबाजी में सेल करेंगे अपना इन्वेस्टमेंट और होगा ये कि आप लॉसेस बुक करेंगे और फिर हो सकता है आप इतना ज़्यादा लॉस हो जाए आपको कि आप वापस कभी इक्विटी मार्केट में इन्वेस्ट ही ना करें, आप इतना डर जाएँ कि आप इन्वेस्ट ही ना करें। और जैसा कि आपने देखा ही होगा कि ऐसा नहीं ऐसा नहीं है कि आप ही के पोर्टफोलियोज डाउन है। मैंने अभी बताया कि मोस्ट ऑफ द इन्वेस्टर्स उनके पोर्टफोलियो जिन्होंने भी इक्विटी एक्सपोजर किया है उनके डाउन चल रहे हैं। निफ्टी डाउन चल रहा है, Nifty fifty is an India index, US markets, Australia markets, Japan, सारे इंडेक्सेस डाउन चल रहे हैं। इक्विटी as an एसेट क्लास हर जगह uh, बहुत ही ज़्यादा डाउन चल रहा है अभी because of this epidemic which has emerged in Wuhan, China में जो ये एपिडेमिक हुआ है। तो इसके कारण क्या हो रहा है कि इन्वेस्टर अभी पैनिक मोड में है, तो वो पैसा निकालना चाह निकाल रहे हैं, बुक कर रहे हैं। तो ऐसा आपको नहीं, आ, हम सजेस्ट करते हैं कि ऐसा पोर्टफोलियो में इस तरीके से अगर आपने एक्सपोजर लिया होता कि ये इवेंट हो, हो सिंस ये अनप्रेडिक्टेबल है तो होंगे तो हैं, लेकिन आप किस तरीके से बच सकते हैं इनसे, तो उसी के बारे में है। और हर सेक्टर, हर निफ्टी आईटी, निफ्टी बैंक, किसी को भी उठा लो आप, सब सब कुछ डाउन है, क्योंकि ये प्योर इक्विटी से बने हुए हैं सारे के सारे इंडेक्सेस, सारे के सारे सेक्टोरल इंडाइसेस या आपके कंट्री इंडेक्स सारे के सारे। तो अगर आपका भी प्योर इक्विटी एक्सपोजर है, चाहे वो भली डाइवर्सिफाइड म्यूचुअल फंड में भी आपने क्यों ना लिया हो, लेकिन अगर इक्विटी एक्सपोजर है तो आपका वेल्थ तो इरोड होगा अगर जब भी ऐसे मार्केट क्रैश के इवेंट्स आएंगे। तो अब जैसा कि हमने स्टार्ट में आपको दिखाया है कि पिछले तीन क्राइसिस की हमने बात करी है। एक हमने बात करी है सबसे पहले 2008 में जो फाइनेंशियल क्राइसिस आया था, उसमें आप देख सकते हैं कि निफ्टी तकरीबन 50 परसेंट से डाउन है। दूसरा आया था ग्रीक डेट क्राइसिस 2010-11 में आया था, उसमें भी निफ्टी कुछ 23 परसेंट डाउन था। और अभी रिसेंटली जब से ये एपिडेमिक चाइना का, वुहान का कोरोना वायरस का एपिडेमिक हुआ है, तब से भी मार्केट जब से जनवरी 2020 में उसने मिड जनवरी में कुछ हाई बनाया था, तब से वो 15 परसेंट तकरीबन डाउन हो चुका है। तो वोलेटिलिटी तो बहुत ज़्यादा है मार्केट में, और जब भी वोलेटिलिटी के इवेंट्स आते हैं क्या होता है कि सारे के सारे मोस्टली सारे के सारे इक्विटी को सेम तरीके से इंपैक्ट करते हैं, और जो स्टॉक्स हैं वो डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी में आ जाते हैं, मतलब गिरने लगते हैं सारे के सारे। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमने सोचा कि ऐसा हमेशा एक, एक स्मॉलकेस, हम ऐसा स्मॉलकेस बनाएं जिससे कि ऐसे इवेंट्स से इन्वेस्टर्स कहीं हद तक बच पाएँ। मतलब ये बहुत ऑब्वियस सी बात है कि हम ऐसा पोर्टफोलियो नहीं बना सकते हैं जो बिल्कुल ही न्यूट्रल रहे ऐसे इंपैक्ट से, लेकिन जितना भी ज़्यादा आपको हम बचा पाएँ वो सबसे बेस्ट रहता है इन्वेस्टर्स पॉइंट ऑफ व्यू से। सो, इसीलिए हमने all weather investing स्मॉलकेस बनाया है। और ये स्मॉलकेस एक्चुअली आप खाली प्योर इक्विटी नहीं है, सबसे इंपॉर्टेंट बात जाननी ज़रूरी है। ये स्मॉलकेस तीन एसेट क्लास से बनता है, एक आपका फिक्स्ड इनकम एसेट क्लास, एक गोल्ड और तीसरा इक्विटी। तो तीनों एसेट क्लास में एक्सपोजर है, तो इसलिए आपका अच्छा खासा डाइवर्सिफिकेशन आपको हो जाता है। और दूसरी चीज़, डाइवर्सिफिकेशन के अलावा तीनों एसेट क्लासेस के कुछ कुछ प्रो पॉइंट्स भी हैं। सो फॉर एग्जांपल अगर हम इक्विटी की बात करते हैं, इक्विटी एज एसेट क्लास जैसे कि <clears throat> निफ्टी फिफ्टी प्योर इक्विटी इंडेक्स है, या कोई भी स्टॉक उठा लीजिए, येस बैंक का स्टॉक है वह तो काफ़ी गिरा हुआ है, लेकिन टीसीएस हो गया, कोई भी एचडीएफसी बैंक हो गया, कोई भी प्योर इक्विटी एक्सपोजर, तो एचडीएफसी बैंक जैसा कि बहुत अच्छे रिटर्न्स दिए उसने पिछले पाँच सालों में, काफ़ी अच्छा स्टॉक है, लेकिन ऐसे क्रैशेज है वो भी नहीं बच पाता। तो लेकिन यहाँ पे बात जो समझने की ज़रूरी है कि equity as an asset class आ, उसके प्रो ये है कि वो काफ़ी अच्छा इंस्ट्रूमेंट है आपको अगर लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न्स चाहिए, आपको वेल्थ बनाना है अपना, तो वेल्थ जर्नी आपकी रहेगी कुछ पंद्रह बीस साल जब भी आप रिटायर नहीं हो जाते, तो वो बहुत अच्छे रिटर्न देता है, लेकिन वो उसमें वोलेटिलिटी बहुत होती है। तो ऐसे इवेंट्स के आने के कारण होता ये है कि इन ऐसे इक्विटी में वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा आती है। तो क्या है कि आपने पैसा डाला और आप डर गए और आपने बुक लॉस बुक कर लिया, तो वहाँ पे आप पैसा निकाल लोगे, तो वो जो आपने रिटर्न आपके दिमाग में थे कि मुझे ये मिल पाएंगे इक्विटी में इन्वेस्ट करने से, वो आ नहीं पाते फिर लॉन्ग टर्म में। तो रिटर्न तो अच्छा है काफ़ी इंस्ट्रूमेंट, लेकिन वोलेटिलिटी आती रहती है इसमें। तो इसलिए आप ज़रूरी है कि एक हमने गोल्ड डाला इसमें। फिर gold as an asset class आप देखो कि गोल्ड का मेन काम ये कि वो क्वेश्चन करता है आपके ऐसे क्रैशेस को क्वेश्चन करता है कि जब भी ऐसा कोई इक्विटी डाउन जाता है तो जनरली ऐसा देखा गया है कि गोल्ड एज एन क्लास अप जाता है, तो आपका पोर्टफोलियो वो गिरने से पूरी तरीके से गिरने से बचा सकता है। और तीसरी एसेट क्लास का सबसे बड़ा प्रो ये है कि फिक्स्ड इनकम का इंस्ट्रूमेंट है, हमेशा पॉजिटिव रिटर्न ही देता है। जैसा आपके सेविंग्स या एफडी बैंक अकाउंट्स के साथ हमेशा पॉजिटिव आता है, इसमें भी हमेशा पॉजिटिव होता है। तो इन तीन एसेट क्लासेस में डाइवर्सिफिकेशन करा है इस all weather investing small case के थ्रू। तो स्मॉलकेस के बारे में एक लाइन में आपको बता दूं, स्मॉलकेस क्या है। स्मॉलकेस है एक इंटेलिजेंट बास्केट ऑफ स्टॉक्स और ईटीएफ्स जिनको हमने वेट इस तरीके से किया है, इंटेलिजेंटली वेट किया है, जो कि किसी ना किसी स्ट्रैटेजी, किसी ना किसी थीम या मार्केट में कोई भी थीम को फॉलो करता है, वो स्मॉलकेस है। तो ऑल वेदर Investing हमारी एक स्ट्रैटेजी है, all weather Investing small case. उसको बनाने के लिए हमने तीन एसेट क्लास का उपयोग किया है, इक्विटी, डेट और गोल्ड, जिसके बारे में मैंने बताया। और किसी भी स्मॉलकेस को जब हम बनाते हैं तो हमेशा हमारे दिमाग में होता है कि हम उसको जितना हो सके बैक टेस्ट करें, क्योंकि आपकी कोई स्ट्रैटेजी है, ठीक है, आपने कोई स्ट्रैटेजी बनाई, वो पिछले एक महीने में बहुत अच्छा परफॉर्म की, तो ज़रूरी है कि आप उसमें सारा अपना पैसा डाल दें, कुछ पैसा डाल दें? नहीं ज़रूरी है। आपको वो टेस्ट करना पड़ेगा कि ये स्ट्रैटेजी अभी तो काम करी एक महीने में, या ये मोमेंटम जब बहुत ज़्यादा आते हैं मार्केट में तब काम करती है, क्या जब मार्केट में क्रैश आते हैं, ब्लैक स्वान इवेंट्स आते हैं, इसके बारे में बात कर रहे हैं, तब काम करती है। अगर आपको लगता है कि बैक टेस्ट जितना आप ज़्यादा कर पाओ और आपकी स्ट्रेटेजी काम कर रही है, तब एक ज़्यादा कॉन्फिडेंस आता है आपको अपनी स्ट्रेटेजी पे। उसी के बारे में है ये पूरा स्मॉलकेस। तो हमने इसको बैक टेस्ट किया, हम चाहते थे बैक टेस्ट किया इसको काफ़ी ग्यारह बारह साल का। तो आप ये चार्ट जो देख रहे हैं उसका बैक टेस्टेड परफॉर्मेंस है निफ्टी फिफ्टी के साथ। तो लेफ्ट हैंड में सौ रुपये से जैसे अगर स्टार्ट किए होते आप टू थाउजेंड सेवन कुछ मिड में, तो आपने देखा कि कैसे वो जस्ट उसके बाद एक टू थाउजेंड एट का क्रैश आया, तो निफ्टी का चार्ट आप देख रहे हो बहुत बड़ा ड्रॉप है, लेकिन आपको देख, देख रहे हो कि किस तरीके से ऑल वेदर स्मॉलकेस का चार्ट है बहुत स्मूथली चल रहा है, और अभी 2020 में किस तरीके से वो निफ्टी को बीट कर चुका है। नाउ यहाँ पे एक बात जाननी जरूरी है कि निफ्टी भी बढ़ रहा है, आप जैसे चार्ट में देख रहे हो, लेकिन वो कितना बम्पी है, मतलब कितना ज़्यादा उसमें वोलेटिलिटी है आप देख सकते हो, लेकिन ऑल वेदर काफ़ी स्मूथ है। तो इस तरीके से ये काफ़ी हेल्प करता है इन्वेस्टर्स को एक स्मूथ वेल्थ क्रिएशन जर्नी में, कि आप कोई पैनिक, जब कोई ऐसा मार्केट में इवेंट आ जाए तो आप पैनिक मत करिए, आपका वेल्थ स्मूथली ग्रो करता रहेगा, तो आपको पैसे निकालने की जरूरत नहीं है। तो ये काफ़ी अच्छा बैक टेस्ट से रिजल्ट आया इस all weather Investing small case का।
और इसीलिए हमें कॉन्फिडेंस आया तो हमने ये इन्वेस्टर्स के लिए फाइनली इसको मार्केट में put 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 out किया। तो uh, ये काफ़ी uh, जिस तरीके से हमने स्टैब्लिश कर लिया है कि क्यों हमने स्मॉलकेस बनाया है क्या कहाँ से इसका आइडिया आया इसका कंसेप्ट क्या है इसके पीछे। और अब दूसरी बात ये करते हैं कि किस तरीके से ये बनाया है हमने तो मैंने एसेट क्लास तो आपको बता ही दिए थे और हम इस पर एक्सपोजर लेने के लिए इन एसेट क्लासेस के लिए ई यूज़ करते हैं प्योर स्टॉक्स यूज़ नहीं करते। तो इसमें गोल्ड का ई यूज़ किया हुआ है फिक्स्ड इनकम का ई यूज़ किया हुआ है और हमारा निफ्टी फिफ्टी और Nifty next fifty which is equity exposure लेने के लिए उन दोनों का ई यूज़ किया हुआ है। और स्ट्रैटेजी ये है कि इन तीनों एसेट क्लासेस में हम कुछ वेट्स देते हैं जिनका सम हंड्रेड परसेंट होगा। तो आप हो सकता है कि आप ए one by third thirty three percent thirty three percent thirty three percent तीनों एसेट क्लासेस में वेट दे दिया आपने। हो सकता है आपकी स्ट्रेटजी ऐसा बोल रही हो, ठीक है। और तो ये जो वेट डिसाइडिंग है, इसके लिए पीछे हम स्मार्ट एल्गोरिदम्स यूज़ करते हैं स्मॉलकेस में। और वो हर तीन महीने में, क्योंकि तीन महीने में इस स्मॉलकेस को रिव्यू किया जाता है कि किस तरीके से इसके वेट एलोकेट किए जाएँ अगले आने वाले तीन महीने के लिए। तो हो सकता है कि किसी एक पर्टिकुलर तीन महीने के पीरियड में फिक्स्ड इनकम को हमने 50 परसेंट वेट दे दिया और बाकी दोनों एसेट क्लासेस को 25-25 परसेंट वेट दे रखा है। या ऐसा हो सकता है कि फिक्स्ड इनकम को हमने 15 परसेंट दे रखा है और बाकी का बचा जो पचासी परसेंट है वो इक्विटी और गोल्ड में डिवाइडेड है। तो ये जो वेटिंग स्कीम है ये स्मार्टली हम कैलकुलेट करते हैं हर थ्री मंथ्स में जिसमें कुछ स्मार्ट एल्गोरिदम्स यूज़ करते हैं और इसमें वोलैटिलिटी कितनी एक्सपेक्टेड है मार्केट में, उसके लिए विक्स इंडेक्स जो कि ऑप्शंस के थ्रू आता है विच इज़ कि आपका मार्केट पार्टिसिपेंट कितना आने वाले एक महीने में कितनी वोलैटिलिटी एक्सपेक्ट कर रहे हैं मार्केट में। तो इस तरीके के कुछ आप विक्स इंडेक्स यूज़ करके या स्मार्ट एल्गोरिदम्स यूज़ करके आ, हमने ये स्मॉलकेस बनाया है जिसका हर रिव्यू हम तीन महीने में करते रहते हैं ताकि ये अपनी स्ट्रैटेजी से अलाइन रहे जो उसकी स्ट्रैटेजी है। और वो क्लियरली इस स्मॉलकेस के परफॉर्मेंस में जैसा कि रिफ्लेक्ट भी हो रहा है। और एक बात और यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि ये प्योरली ईटीएफ से जैसे मैंने बता बताया आपको बना हुआ है। ईटीएफ हमने इसलिए यूज़ किया क्योंकि ईटीएफ जो है लो कॉस्ट इंस्ट्रूमेंट होते हैं। और uh, किसी भी एसेट क्लास में आपको एक्सपोजर लेने के लिए काफ़ी अच्छा तरीका है ईटीएफ के थ्रू इन्वेस्ट करने का। सो, गोल्ड में अगर मैंने ईटीएफ खरीद रखा है तो गोल्ड का वो जो भी गोल्ड का रिटर्न रहेगा वो मेरे ईटीएफ भी रिटर्न देगा। ईटीएफ कुछ नहीं है एक एक्सचेंज ट्रेडेड प्रोडक्ट है जो कि जिस जिस भी एसेट क्लास को ट्रैक कर रहा है वो उस एसेट क्लास का रिटर्न देता है। तो अगर गोल्ड का ईटीएफ है और गोल्ड ने पिछले एक महीने में दस परसेंट रिटर्न दिया है तो ईटीएफ भी तकरीबन दस परसेंट रिटर्न देगा। सिमिलरली अगर निफ्टी फिफ्टी ने पंद्रह परसेंट रिटर्न दिया है तो ये ईटीएफ भी निफ्टी फिफ्टी का पंद्रह परसेंट रिटर्न ही दे देगा। अराउंड इतना, क्योंकि लो कॉस्ट है तो थोड़ा सा आपको एक्सपेंस रेशियो वहाँ पे चार्ज हो जाएगा। तो इस तरीके से तीन ईटीएफ्स हैं और third which is the most important thing is after weighing and constructing through these ETFs वही ईटीएफ हमने इस स्मॉलकेस में रखे हैं जिनकी लिक्विडिटी बहुत अच्छी है। क्योंकि क्या होगा कि अगर आपको कभी भी एज एन इन्वेस्टर आपने जैसे all weather investing small case खरीदा और आपको वैसे तो हम हमेशा चाहते हैं कि investor long term wealth journey के लिए यूज़ करें स्मॉलकेस इंस्ट्रूमेंट्स, लेकिन सपोज करिए कि आपको अगले महीने ही अपना पैसा पूरा लिक्विडेट करना है, तो मार्केट में इतनी लिक्विडिटी बनी रहनी चाहिए ताकि आप पे जब आप बेचने जाओ उसको तो इम्पैक्ट कॉस्ट बहुत कम रहे आप पे, ठीक है। इसलिए हाईली लिक्विड ईटीएफ्स ही इस पूरे स्मॉलकेस के अंडरलाइंग है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको पूरा समझाया कि क्यों ऑल वेदर Investing ज़रूरी है, मार्केट क्रैशेस तो आते रहते हैं और उनसे बचने के लिए ये स्मॉलकेस कंसीव किया गया है, स्मॉलकेस बनाया हुआ है। सिमिलरली आप इसका जो हमने पहले आपको जैसे इस वीडियो में टेबल भी दिखाई थी जहाँ निफ्टी की, इस टेबल में आप देख सकते हो कि किस तरीके से उन क्रैशेस के टाइम जो तीन क्रैश हमने डिस्कस किए, इस स्मॉलकेस का परफॉर्मेंस कैसा है। जब निफ्टी गिरा क्राइसिस में टू थाउजेंड के फिफ्टी थ्री परसेंट, तो अब ये all weather Investing small case तकरीबन 16 से 18% डाउन था। फिर ग्रीक डेट क्राइसिस के टाइम ये अप था 1%, और अभी रिसेंट कोरोना वायरस क्राइसिस में जब निफ्टी 15% गिर चुका है ऑलरेडी, तब ये स्मॉलकेस तकरीबन 1% ही गिरा हुआ है। तो काफ़ी स्टेबल है, which we have prove trying to prove again and again, जो हम इस वीडियो में प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आपकी जो स्मूथ वेल्थ क्रिएशन जर्नी चल रही है उसमें आप कभी पैनिक ना करें, तो और अच्छा खासा एक्सपोजर अपना एज एन इन्वेस्टर इस स्मॉलकेस के थ्रू लें। यही इस पूरे स्मॉलकेस का आइडिया है। तो अगर एज एन इन्वेस्टर आपको इस स्मॉलकेस में निवेश करना है तो आप smallcase dot Zerodha dot com पर जाइए। वहाँ पे जैसे ही आप काइट लॉगिन करिए तो आप डैशबोर्ड पे आएंगे, वहाँ से आप डिस्कवर सेक्शन में जाइए। डिस्कवर सेक्शन पे all weather Investing small case type करेंगे तो आप all weather Investing small case के प्रोफाइल पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं सारी डिटेल्स लेआउट हैं, लेड हैं। तो इस स्मॉलकेस के राशनल नीचे अगर आप देखें तो चार्ट्स हैं, परफॉर्मेंस इसका और कॉन्स्टेंट्स भी आप यहाँ से देख सकते हैं। तो अगर आपको इस स्मॉलकेस में निवेश करना है तो साइड में बाय बटन पे क्लिक कीजिए, एक विंडो खुलेगा। वहाँ पे आप जैसा कि देख सकते हैं कि आप सिप या ऑप्शन के थ्रू भी इन्वेस्ट कर सकते हैं अगर आपको सिप सेटअप करनी है, या लमसम भी आप डाल सकते हैं। और बस इन्वेस्ट नाउ पे क्लिक करिए, आपका इन्वेस्टमेंट हो जाएगा। और जाते जाते अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं या जिसमें उसमें सर्कुलेट करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ये जो हमने कंसेप्ट आज डिस्कस किया है मार्केट क्रैशेस का, ब्लैक स्वान इवेंट्स का, ये काफ़ी ज़रूरी होता है एज अ रिटेल इन्वेस्टर। जितने ज़्यादा लोगों को पता हो वो उतना पैनिक नहीं करेंगे। Thank you for watching today's video.